पिछले सिर्फ एक साल में ही Suzlon Energy की शेयर प्राइस 237 परसेंट से बढ़ गई है। जब हमने ये पता करने की कोशिश की कि क्या बिजनेस में इस दौरान बहुत ज्यादा चेंजेस हुए हैं, क्या बिजनेस में इस दौरान बहुत ज्यादा ग्रोथ हुई है, तो हमें काफी शॉकिंग चीजें पता चली। हालांकि हुआ ये कि अक्टूबर 2022 में Suzlon Energy के जो फाउंडर थे तुलसी टंटी, उनकी डेथ हुई और उनके डेथ के बाद मैनेजमेंट में काफी सारे बदलाव आए और साथ ही नए मैनेजमेंट का जो अप्रोच था वो बड़ा क्लियर था कि हमें सबसे पहले अपना जो भी कर्ज है वो हटा देना है और उसके बाद हम बिजनेस पे फोकस करेंगे। हालांकि फिर ये देखा भी गया कि कंपनी के प्रमोटर्स ने फटाफट कंपनी का कर्ज कम करना शुरू किया है, लेकिन जब हमने कंपनी के बिजनेस पर नजर डाली तो हमें पता चला कि वहां पर अभी भी ज्यादा कुछ चेंज नहीं हुआ है। कंपनी अभी भी लगभग वैसे ऑपरेट कर रही है जैसे पहले कर रही थी। कंपनी का रेवेन्यू अभी भी 2018 के लेवल के नीचे ही है, यानी कि ये जो शेयर प्राइस बढ़ी है ये ऑप्टिमिज्म पे बढ़ी है, इस होप में बढ़ी है कि नया जो मैनेजमेंट है वो कंपनी का टर्न अराउंड करेगा, जिससे बिजनेस को ग्रोथ आएगी और कंपनी बहुत तेजी से आगे बढ़ेगी। लेकिन अभी भी ग्राउंड लेवल पे ऐसा कुछ नहीं हुआ है जिससे कंपनी की शेयर प्राइस ज्यादा देर तक इस लेवल पर सस्टेन हो सके।